हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Redmi A3 phone में आप लोग डाटा यूसेज को कैसे देख सकते हो। अगर आपके पास एक Redmi A3 phone है और इस फ़ोन में जो है आपको डाटा यूसेज को देखना है, मतलब आपका जो मोबाइल डाटा है वो किस एप्लीकेशन ने कितना ज़्यादा कंज्यूम किया है, कितना एमबी या कितना जीबी कंज्यूम किया है, आज का देखना है कंज्यूम, या आपको जो है एक मंथ का एक साथ में देखना है या येस्टरडे का देखना है, तो कैसे आप लोग डाटा यूसेज या वाईफाई यूसेज को देख सकते हो। तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाइस आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। डाटा यूसेज को देखने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर आपको एक सर्च सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, तो इस सर्च सेटिंग्स पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको टाइप करना है गाइस डाटा यूसेज। स्पेलिंग जो है आप लोग मेरे फ़ोन में देख सकते हो। डाटा यूसेज टाइप करते ही डाटा यूसेज का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक आपको एप्लीकेशन देखने को मिलेगा, तो जिस भी एप्लीकेशन के डाटा यूसेज को देखना चाहते हैं उस एप्लीकेशन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही यहाँ पर देख सकते हैं टुडे मोबाइल डाटा, इस एप्लीकेशन ने कितना कंज्यूम किया है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। इस एरो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप लोग लास्ट मंथ, दिस मंथ, तो जब जब कभी आप लोग डाटा यूसेज को देखना चाहते हो उस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। वाईफाई यूसेज चेक करना है तो यहाँ पर जो ये ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद वाईफाई यूसेज पे क्लिक करके आपको एप्लीकेशन पे क्लिक करना होगा, तो यहाँ पर आपको वाईफाई यूसेज भी देखने को मिल जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Redmi A3 phone में आप लोग डाटा यूसेज को देख सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।